Hello, Welcome to my channel, आज हम Class 9 का Chapter number 8 पढ़ेंगे Motion Motion काफी important chapter है, इसकी काफी numericals भी आते हैं और जो physics होता है, उसकी जो basics होते हैं, वो भी इसमें आती हैं मतलब जो base होता है, जा competitive test होते हैं जो उनमें भी काफी यहाँ से इस chapter से questions पूछे जाते हैं तो हम इस चैप्ट को अच्छे से समझने की कोशिस करेंगे तो in everyday life we see some objects at rest and other in motion तो हम अपनी daily life में कुछ objects को देखतें कि वो rest में है और कुछ होते है motion में rest में है मतलब चलती फिरते नहीं है जैसे पेड़ होते है या फिर जो buildings होती है वो चलती नहीं है तो वो rest में होती है और जो चलती फिरते जैसे burts, fixy, जो गेरा जो जड़ चलने वाल जो चलते हैं moving होती है वो motion में होती है तो हमारे पास 2 तरह की objects हो गये, एक तो rest में एक होते हैं motion में, तो इह होगी states of motion दो states of motion होगी, तो जो rest में होते हैं उनको बोलते है stationary stationary होगे और जो motion में रहते हैं उनको बोलते है moving तो stationary जो होगे एक तो पेड़ होगे या फिर buildings होगे या फिर बिल्डिंग्स होगे ये तो होते है stationary और moving मतलब जो चीज़े चलती फिरती हैं गाड़िये चलती फिरती है atoms, molecules, या पंक्खा चलता है या फिर हम चलते फिरते हैं अनिमल्स चलते हैं, ये सभी moving होती है तो ये states of motion होगी दो stationary and moving, जो moving है वो है जैसे birds fly करती है, फिर से चलती है blood हमारे veins में और arteries में सिराओं में, धमनियों में flow करती है, cars move करती है atoms, molecules, planets, stars galaxy, ये सभी motion में होती है और इन सभी चीज़ों को देखकर हम ये समझते हैं कि कोई भी object, motion में कब है जब उसकी position change होती है तो time के हिसाब से अगर उसकी position change होती है तो हम ये समझते हैं कि वो object motion में होता है जैसे कि मानलो कोई object A पर है और मालो यहां पर पांच बजे वो A पर है थोड़ी देर में मतलब एक घंटे में वो यहां B पर आ गया है तो इसका मतलब इसकी position change होई मतलब इसकी जगह चेंज होई है पांच बजे वो यहां यहां पर था और 6 बजे यहां पर आ गया है तो एक गंटे में उसकी position change होई, मतलब जगह change होई, तो इसका मतलब वह object motion में है, time के हिसाब से अगर उसकी position change होती है, तो इसका मतलब वह motion में है, लेकिन ऐसी situation भी आती है, जब हमें कभी वो चीज़ दिखाई ने देती, कुछ चीज़े ऐसी होती है, move तो करती है, हिल्टी motion में है, या फिर rest में, तो अगर मैं आपसे पूछती हूँ कि हवा चलती है, तो आपको कैसे पता लगएगा, कि वो चल रही है, या फिर rest में है, तो आप बताएंगे कि पत्यां हिलती है, या फिर rate उड़ती है, या कोई कपड़ा उड़ता है, कपड़ा हिलता वा तो indirect evidence से, हम ये पता लगाते हैं, कि कोई चीज मोशन में है, या फिर rest में है, फिर एक्जांपल, वी इंफर दो मोशन ओफ एर, ये बता रखाई है, जो मैंने भी बता दिया है, वाट काज इस दा फिनॉनमेन ओफ संडाई, संसेट, और जो सूरज उगता है, सूरज जलते हैं, कभी सर्दी गर्मी पारिस ही होती है, इनका क्या region हो सकता है, तो इनका region है कि जो earth होती है, हमारी earth, वो मूव करती है, वो motion में होती है, तो इसकी कर्ण ये जो है, sunrise, sunset, और changing of seasons होते हैं, लेकिन आप अपने पास देखें, जहां पर आप बैठें, वहां देखें, आप देखेंगे, earth तो rest में दिखती है, हमें चलते होती हैं, अगर earth motion में है, तो हमें वो चलते होती होती है, क्यों नहीं दिखाई देती, if it is true, why do not we, why do not we directly pursue the motion of earth, तो यहां से ये किन कलोज निकलता है, कि कोई भी चीज अगर move करती है, तो वह हमें रुकी होई भी दिखाई दे सकती है, और कोई चीज अगर रुकी होई है, तो वह चलते होई भी दिखाई दे सकती है, अब ये क्या बात होई, कि कोई चीज रु ये तो रुकी होई दिखाई दे सकती है, तो यहां से हमें एक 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 जामपल लेंगे, कि मालो यहां पर कुछ लोग बस में बैठे हैं, और रोड के साइड में जो पेड़ होते हैं, या फिर कोई आदमी खड़ा है, या फिर कोई बिल्डिंग है, जब अगर बस किस तरफ बस जाती है, तो यह ऐसा क्यों है, और एक आदमी खड़ा है, अब इस आदमी खड़ा है, अब इस आदमी खड़ा है, आदमी को यह बस चलती होई दिखाई देते हैं, इस तरफ, जो आदमी अंदर यहाँ पर बैठे हैं, बस के अंदर, यहाँ पर, इसको यह सब, यह पेड़, मकान और यह आदमी, यह उस तरफ दोड़ते होई दिखाई देते हैं, यहाँ पर हम लिख लेते हैं, एस्ट यहा इसको यह चलता वह नहीं दिखेगा, और इसको यह चलता वह नहीं दिखता, मतलब आपस में जो बस के अंदर अगर देखते हैं, तो कोई भी चलता वह नहीं दिखाई देता, लेकिन जैसे बस के बाहर जाकते हैं, तो जो जो चीज बाहर हैं, पेड, मकान, आदमी, या कोई गाड़ी वो सब इनको चलती होई दिखाई देते हैं opposite direction और ये जो आदमी खड़ा है इसको तो ये घर चलते वे नहीं दिखाई देते हैं लेकिन बस के अंदर जो लोग हैं उनको ये घर और ये पेड़ चलते वे दिखाई देते हैं तो यहां देखें इस आदमी को बाहर जो तो चलते वे दिखाई देते हैं लेकिन अंदर के लोग अंदर वालों को चलते वे दिखाई नहीं देते हैं तो यह तो बड़ी समस्या हो गई है कि यह कैसे हो सकता है किसी को तो चलते वे दिखाई देते हैं किसी को नहीं दिखाई देते हैं बाहर वालों को बाहर वाले चलत कई तरके जो motion होते हैं वो काफी complex होते हैं काफी मतलब जटिल होते हैं उनको समझना इतना आसा नहीं है some objects may move in straight line कुछ objects straight line में चलते हैं कुछ objects गोल-गोल भूमते हैं कुछ objects ऐसे कुछ vibrate करते हैं देर में भी situation involving a combination of these और कुछ कभी vibrate करते हैं कभी गोल-गोल भूमते हैं कभी straight चलते हैं कभी acetate में यू चलते हैं तो यह कई सारे motion मतलब combination हो सकता है एक बर में जैसे मान लोग गाड़ी है वो सित्ती चलती है लेकिन उसकी tire गोल-गोल भूमते हैं तो एक बर में ही combination of many motions हो जाते हैं मतलब एक बर में कई तरह के motion करते हैं कई चीछें ऐसी भी होती हैं कि एक बर में ही combination of motion होता है मतलब बहुत सारे motion एक साथ में हो जाते हैं इन इस chapter we shall first learn to describe the motion of object along the straight line तो हम इस chapter में motion in straight line पढ़ेंगे उसके बाद हम circular motion के बारे में पढ़ेंगे we shall also learn to express such motions through simple equations and graphs और इस तरह के जो motions हैं वो हम simple equations के थो पढ़ेंगे और graphs भी बनाना सीखेंगे ये activity 8.1 है हमार जो classroom है उसकी जो दिवार है वो rest पर है या motion में तो rest पर है यह हम rest पर लिखेंगे वो चलती फिरती हमें नहीं दिखाई देती है activity 8.2 है have you ever experienced that the train in which you are sitting appears to move while it is at rest क्या आपने कभी ऐसा फिल किया है कि जिस रिल गाड़ी में आप बैठे हैं वो आपको चलती भी महसूस होती है जबकि वास्त में वो रुकी हुई है क्या अभी कभी ऐसा हुआ है discuss and share your experience आपने experience share करें और इस पर discuss करें तो अब हम पढ़ेंगे motion actual में है क्या मतलब क्या होता है motion इसके बारे में हम पढ़ेंगे कई कई बार जो यह motion होते हैं यह काफी खतरनाक भी हो जाते हैं उससे काफी नुक्षान भी हो जाता है यह हम पढ़ेंगे और कई बार यह काफी फाइदे मन भी होते हैं काफी इनसे फाइदा भी होता है और कई बार यह काफी नुक्षान भी हो जाते हैं अब हम motion को detail में पढ़ते हैं कि motion क्या है We describe the motion of an object by specifying our reference point सबसे पहले motion को समझने के लिए हम सबसे पहले उसके reference point को समझेंगी कि reference point क्या होता है तो सबसे पहले motion को समझने के लिए हमें एक तो reference point समझने की जरूर पढ़ेगी We describe the location of an object by specifying our reference point किसी भी चीज की location क्या है किसी भी object की location क्या है उसके लिए हम एक reference point जरूर लेते हैं जैसे यहां एक मालो कोई भी यह मालो मंदीर है और हम यह कहेंगे इस मंदीर से हमारा घर left में 2 km है तो reference point क्या हुआ यह मंदीर और मालो यह है school और उसने बताया कि मेरा घर school से right side में बस 3-4 घर छोड़ कर है तो reference point यहां पर school हुआ यहां पर मंदीर हुआ यहां पर हुआ स्कूल तो कई जगों की जो location find करने के लिए मतलब कहां पर कोई object locate है कहां पर वह object है उसको पता लगाने के लिए हमें reference point की जरूर तो जरूर पढ़ती है तो अब मालो कोई पूछता है कि तुम्हारा घर कहां है तो तुम क्या बताऊगे कहां पर है लेकि दिल्ली में फिर पूछे कि दिल्ली में कहां पर है तो दिल्ली में हम बता दें कोई जगय का नाम है कोई जगय मान लेते हैं उस कलोनिय में है या उस सेक्टर में है ऐसे बता देंगे अब उसमें भी कहां पर है तो उसमें भी या तो आप हाउस नंबर बताएंगे और कहां पढ़ता है तो अब आपको फिर बताना पड़ेगा कोई रेफरेंस पाइंट जिसको देखकर इजीली समझ में आ जाए कि आप और घर कहां पर है मालो आपके गर की नजदी कोई पेट्रोल पॉंप है आप उसको बताऊगा कि पैट्रोल पॉंप है पैट्रोल पॉंप के सामने एक गली पढ़ती है और उस गली में आप लेफ्ट में उड़ जए तो वहाँ पर जो चोथा घर है क्यों मीर, MF स्टेशन से 2 किलियो मिटर दूर है कई भर हम कहते हैं कि हमारे घर होस्पिटल की पीछे की तरफ है तो यह सब जो रेल्वे स्टेशन होस्पिटल पैट्रल पंप स्कूल मंदिर जो भी कुछ आप ने बताया तो या फिर कोई फेमस किसी किसी का घर भी फेमस हो सकता है वो भी reference देंगे उसको बोलते है reference point let us understand this by an example let us assume that a school in village is 2 km north of the railway station कि कोई भी school किसी गाह में एक school है और वो railway station थे 2 km north में है we have specified the position of school with respect to the railway station तो हमने देखिए आपर railway station से 2 km north में है क्या लिया reference point railway station railway station से school जो है वो 2 km है तो यहाँ पर reference point आगया railway station in this example the railway station is the reference point we could have also chosen other reference points according to our convenience हम और भी reference point ले सकते हैं हमारी सुईदा के अनुसार यह जरूर नहीं कि एक reference point एक को यूज करता है तो उसी को हम यूज करें जरूर नहीं है therefore to describe the position of object we need to specify reference point called the origin और इसको हम origin कहते हैं reference point को अब देखें यह यहाँ पर एक reference point दूसरे के लिए भी वही reference point हो यह जरूरी नहीं है एक example है कि जैसी मान लेजिए यह railway station है थोड़ी सी दूर यहाँ पर कोई shop है और A का घर यहाँ पर है तो यह जो है A यह भी बोल सकता है कि मेरा घर railway station से एक किलोमेटर south में और इसका भाई मालों A का भाई B है वो अपने दोस्तों घर बताएगा तो वो यह जो कहेगा कि मेरा घर एक shop है जैसे इसका नाम मान लो हम ले लेंगे steel shop ले लेते हैं एक steel shop है उसके north में एक किलोमेटर है या फिर दो किलोमेटर है घर तो इनका यह ही हो यह B का घर है और यह A का घर है लेकिन है घर दोनों का एक ही तो यहाँ पर B का reference point हुआ shop और A का reference point हुआ railway station तो किसी भी location को बताने के लिए जरूर नहीं है कि एक ही reference point हो जिससे भी किसी को location समझ आ जाये वही reference point माना जाता है और इस reference point को origin बोलते हैं उस से किसी भी objective position पता लग जाती है उस point को reference point या origin बोला जाता है जैसे यहाँ पर real estate है और यहाँ पर shop है जब कि दोनों ही एक ही घर की तरफ indicate करते हैं एक घर की ही location बताते हैं जब कि यहाँ पर reference point अलग-अलग हो सकते हैं